बिहार में गंगा के दक्षणी तट पर बसा है भागलपुर शहर इसी नाम का जिला भी है और डिविजिन भी सिल्क सिटी के नाम से जाना जाता है और भारश सरकार के स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट का हिस्सा भी है गेहूं, चावल, जौर और बाजरे की खूब उपजाओ जमीन है यहाँ माना जाता है कि महाभारत की कहानी में कर्ण को दुर्योधन ने जिस अंग प्रदेश का राजा बनाया था वो भी भागलपुर में ही पड़ता है इसी शहर में साल 1989 अक्टूबर महीने की चौबस तारिख की ये बात है पत जड़ जाते जाते पत्तियों की सरसराहत छोड़ गया था 29 साल की जमीला बीवी आंगन में जारू कटका रही थी घर के अंदर एक तीन साल की बेटी और दो साल का बेटा था जमीला के शोहर मुहमद मुर्तजा कुछ काम से बाहर गये थे दस बजे के आसपास मुर्तजा वापस लोटे भागे भागे आये थे माथे पर शिकन और चहरे पर पसीना जमीला के कुछ कहने से पहले ही मुर्तजा बोले डंगे हो गए हैं बच्चों को पकड़ो और भागो जमीला ने मुर्तजा की सुनी और पूरा परिवार घर छोड़ कर निकल गया हमेशा हमेशा के लिए कपड़े लत्ते गहने जेवर सब वहीं छूड़ गए और बास सिर्फ इस एक परिवार की नहीं थी बिहार में उस डोज एक कहानी की कई फोटो कॉपियां बनाई गए थी ये कहानी है 1989 भागलपुर दंगो की जिसे 1984 दिल्ली दंगो और 1992 मुंबई दंगो के बीच कहीं भुला दिया गया साथ ही भुला दिया गया उस मुख्यमंत्री को जिसके शासन में दंगा हुआ था नमस्कार मेरा नाम है दिव्यान श्री और आप देख रहे हैं तारीक जिसमें हम सुनाते हों उस तारीक से जुड़ी भारत की एतिहासिक कहानिया आज 12 जुलाई है और आज की तारीक का संबंध है भागलपुर दंगो के दौरान बिहार के मुख्यमंत्री रहे सतेंद्र नाराएन सिनहा से प्रोट यू बाई कुकु एसम डाउनलोड ता आप नाव शुरुआ से पहले काम की जानकारी इतिहास का एक जरूरी नाता है किताबों से भारते इतिहास से जुड़ी एक बड़ी रोचक आडियो बुक लेकर आए हैं कुकु एसम किताब का नाम है दुक केस डाट इंडिय हिंदी में उपलब इसकिताब में आपको मिलेंगी भारते इतिहास की लानमार्क अदालती मुकद्मों की जानकारी जैसे केशवानंद भारती केस, मिनर्वा मिल्स केस, एडियम, जबलपुर केस और अन्य, साथी कुकु एफम का प्रीमिम सब्सक्रिप्शन लेने पर पहले पांसो लोगों को पचास फीजदी की छूट भी मिलेगी, इसके लिए आपको डालना होगा एक कोड ल्टी-फिफ्टी अब वापस चलते हैं आज के एपिसोड पर गोभी का फूल होता है और गोभी बंद भी होती है, कुछ को पसंद होती है तो कुछ को विहद ना पसंद गोभी की सबजी सूखी बनती है और कुछ माहर खांसा में तो रसवाली गोभी भी बना देते हैं इसके इलावा गोभी के पकोड़े भी बनाय जाते हैं शाद दमाग पर जोर डालें तो गोभी के कुछ और इस्तमाल भी सोच सकते हैं सिवाए एक चीज के सुनिए एक फल सपा साल 2021 में जब बंगाल में दंगो की शुरुआत हुई तो सोशल मीडिया पर कुछ पोस्ट शेर होने लगी इसका बदला उसका बदला टाई नफरत के बीच खेत में बीच पीच में कहीं गोभिया भी भूई गई थी एक पोस्त पे लिखा था क्या बंगाल की किसान गोभी की खेती नहीं करते एक दूसरी पोस्ट में गोभी के फूल को राश्ट्रिय फूल, फल और सबजी तीनों घोशित करने के मांग की गई थी इसके अलावा एक अकाउंट के बायों में लिखा था गोभी का किसान ये सब यूँ ही नहीं लिखा जा रहा था गोभी के पीछे एक संदेश था, एक संकेत था क्या था ये संकेत? इसके लिए हमें तोड़ा पीछे चलना होगा साल 1989, नवंबर महीने की ये बात है बिहार के भागलपुर जिले में लौगाएं गाउं पड़ता है उस रोज इस गाउं में एक खेत खोदा गया खेत में लहलाती गोभी उग रही थी, लेकिन खेत गोभी के लिए नहीं खोदा गया था वहाँ छोटे छोटे लाल रिबन निकले थे, बच्चों के बालों में लगाये जाने वाले रिबन रिबन के साथ सर भी थे और शरीद भी कुछ और जगाओं से भी लाशे निकल रही थी कुल 110 लाशे थी इनमें 52 चोटे चोटे बच्चे थे लौगाएं में 25 परिवार रहते थे 4000 की दंगाई भीर ने लगभग सभी कुमार डाला था पहले लाशो को एक तालाब में डाला गया जब लाशो की बद्बू तेज होने लगी तो उन्हें निकाल कर अलगलग जगाँ गाड़ विया गया कुछ को एक खेत में दफना के उपर से गोभी के बीच डाल दिये गये और ये ये मंजर सिर्फ नौगाई का नहीं था दो महीनों तक भागलपुर में चले इन दंगों में हजार से ज़ादा लोगों की जान चली गई थी और ये आंकला भी सिर्फ सरकारी है तो कैसे हुई थी दंगों की शुरुआत साल 1989 सामप्रदाइक माहौल गरमाया हुआ था आयोध्या में राम मंदर बनाने के लिए एक खटा होनी शुरू हो गई थी अगस्त महीने में भागलपुर में एक जलूस निकला लोग देवी विश्धरी माई का जलूस यह तो जलूस हर साल निकलता था लेकिन उस साल जलूस में दंगा होते होते बचा इसके बाद अक्टूबर महीने में एक और जलूस निकला रामशिला जलूस जलूस के रूट पर प्रशासन ने मुहर लगाई दो महीने पहले हुई घटना के चलते पुलिस का एक बड़ा दस्ता साथ में था चौबिस तारी को तै वक्त पर जलूस निकला जलूस मुस्लिम बहुल ततारपुर इलाके में पहुँचा कहते हैं जलूस में भड़काउ नारे लगे बच्चा बच्चा राम का बाकी सब हराम का कि तभी एक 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 जलूस के उपर इट पत्थर फेके जाने लगे एक छोटा बंभी फेका गया किसी की जान नहीं गई मगर जो होना था वो हो गया तुरंत दंगा शुरू हो गया शाम तक अफवा फैल गई कि हिंदों को मारा गया है किसी ने कहा परवत्ती में कुए के अंदर लाशे मिली हैं तुकडों में कटी हुई इसे एक अफवा ने चिंगारी में घी का काम किया और पूरे इलाके में दंगा भड़क गया दो महीने तक भागल पुर जिले में बेहसाब हिंसा हुई सैकलों लोग मारे गए पचास हजार से जादा लोग बेघर हुए धाईसों के आसपास गाउं पर हिंसा ने असर डाला 27 तारीख को दंगा रोकने के लिए सेना बुलाई गई बीएसेफ को भी बुलाया गया जाँच रिपोर्ट्स ने पाया कि नकेवल पुलिस दंगे रोकने में नाकाम्याब रही बलकि कई मौकों पर पुलिस ने दंगाईों की मदद भी की शकायत मिलने पर भी आँख मूंद कर बैठे रहे कई ऐसे मौके आये जब स्थानी पुलिस ने सेना और बीएसेफ को गुम्रा किया जान बूच कर उन्हें भटकाया बागलपुर में गाउं आता है चंदेरी दंगों की शुरुआ से ही गाउं की आबादी डरी हुई थी लेकिन फिर भी वो अपना घर चोड़कर नहीं गए गाउं में जो सबसे बड़ा घर था सब लोग महां चिप गए भीड आई पत्थर बाजी हुई लेकिन फिर देर रात कश्मी लाइट इंफेंट्री की एक टुकडी की तैनाती हुई और भीड तितर बितर हो गई फिर कुछ देर में पुलिस टेशन से एक कॉल आया उन्हें दूसरे इलाके में दंगो की खबर मिली जैसे ही सुरक्षबल चंदेरी से गए भीड दोबारा एक खटा होने लगी जावेद अकबार फ्रीलांस रिपोर्टर है नियू इंडियन एक्सप्रेस अखवार और आउटलुक मागसीन में लिख चुके हैं भागलपुर दंगो के बारे में बताते हुए वो लिखते हैं कि इस दोरान गाउं में हिंसा की घटनाएं जादा हुई थी बहराल दंगो के बाद सरकार हरकत में आई मुख्यमंतरी सतेंडर नाराइन सिनहा जिनका जनम आज ही की तारीक यानी 12 जुलाई 1917 को हुआ था दंगो के दोरान दिल्ली में डेरा डाले हुए थे बाद में सिनहा प्रधान मंतरी राजीव गांधी के कहने पर लोटे और मोर्चा सम्हाला हालां की तब तक काफी देर हो चुकी थी राज्य सरकार ने बाद में इन दंगो की जाँच कराई जाँच भी दो बार कराई गई पहली जाँच जस्टिस रामचंदर प्रिसाद सिनहा और एस शमसुलहसन के नेतरत्व में हुई इस रिपोर्ट ने सामप्रदाइक संगठनो और मीडिया के कुछ धड़ों को अववा पैलाने का दोशी पाया कहा गया कि प्रशासन बिलकुल नकारा साबित हुआ ऐसा लग रहा था कि लोगों की मौतों से पुलिस प्रशासन पर कोई फर्क ही नहीं पड़े रहा है ये सवाल भी किया कि सामप्रदा एक तनाव की आशंका के बावजूद रामचला जूनूस को ततारपुर से गुजरने की परमिशन क्यों दी गई इसके अलावा जुला प्रशासन के भी कई अधिकारियों को प्रशासन के चूप का जिम्मदार थेराया गया इसके बाद एक और जाच हुई जिस्टिस आर एन प्रसाद के अध्यक्षता में उनकी रिपोर्ट में भारत के मुसल्मानों के लिए नसीहत थी लिखा था कि अगर आप चाहते हैं कि हिंदुस्तान के लोग आपके उपर फिर से भरोसा करें तो आपको ISI एजन्स के साथ अपने संबंध तोड़ देने चाहिए दो महीनी तक ये दंगा चलता रहा इसके बावजू जस्टिस प्रिसाद में प्रशासन को क्लीन चिट दे दी इन दोनों ही रिपोर्टों में मरने वालों की संख्या का जिक्रिन नहीं किया गया था इन दो रिपोर्ट के लावा एक तीसरी थियोरी भी दी गई भागलपुर में उस दोर में कई गैंग सक्रिय थे सबसे मजबूत तीन गैंग थे माधो मंडल गैंग, कामेश्वर यादव गैंग और राम चंद्रा रमन गैंग आरोप लगा कि इन गिरोहूं ने दंगे की साजश रची मुसल्मानों की तरफ से भी कुछ गैंग थे, एक थानसारी गैंग, गिरोहूं में भी हिंदो मुस्लिम की स्थिती थी उस समय भागलपुर में खूब गैंग वार हुआ करता था दंगो का एक असर ये हुआ कि बिहार से कॉंग्रिस का सपाया हो गया मुख्यमंत्री सतेंद्र नारायन सिन्हा बड़े कत के नेता थे, लेकिन दंगो के बाद उन्हें अपने पद से स्तीफा देना पड़ा कॉंग्रिस ने डामज कंट्रोल करने की कोशिश की, सिन्हा की जगा ललित नारायन मिश्र के छोटे भाई जगनात मिश्र को सीएम बनाया गया कॉंग्रिस को लगा कि इतने भर से मुसल्मान उसे माफ कर देंगे, मगर ऐसा हुआ नहीं मुसल्म कॉंग्रिस का परंपरागत वोटर था, मगर इस दंगे के बाद स्थितियां बदल गई, लालुई आदव मंडल के सहरे सत्ता में आए और भागलपुर की घटना को भुला दिया आ गया दंगो के बाद कुल 142 FIR हुई, 1283 लोगों पर आरोप तैह हुए लेकिन सबूतों के अभाव में इनमें से अधिकतर फाइलें बंद कर दी गई साल 2005 में इस मामले में 10 लोगों को आज इवन कारावास की सजा हुई, नतीश कुमार की सत्ता में इंटरी के बाद कुछ और फाइलों को खोला गया इसके बाद 2007 में लौगाए हिंसा के मामले में 14 और लोगों को सजा मिली मुक्यमंतरी नितीश कुमार ने साल 2005 में ही नए सिरे से दंगों की जाच के लिए कमिशन बनाया इस जाच कमिशन को लीड कर रहे थे जिस्टिस एन एन सिंग परवरी 2015 में इस कमिशन ने हजार पन्ने की रिपोर्ट दाखिल की जिसने दंगों के लिए ततकाली इन कॉंग्रिस सरकार, स्थानिय प्रशासन और पुलिस को दंगों को रोकने में सफल रहने का जमेदा ठेराया दंगों में सब कुछ दुख और दर्द से सराबोर होता है, लेकिन तमाम मायूसियों के बीच कुछ ऐसी भी कहानिया होती हैं जिनसे अमन की उम्मीद जगती है, एक ऐसी ही कहानिया अली मंसारी और दयानंद ज्जाकी एक मुसल्मान, दूसरा मैथल भ्रामन, दोनों बचपन के दोस्त, दोनों दर्बंगा के स्कूल में साथ पड़े, साथ कॉलेज भी गए, रुन्न सुनवाजी का ये भागलपुर दंगा हुआ, अली मंसारी कुछ अपतों तक अपने गाउं में पस गए, घर में बीमार मा थी, उन्हें दवा की जरूरत थी, बच्चे छोटे थे, दूद मांगते थे, दवाई और दूद कहां से लाए, घर में तो राशन भी खत्म हो चुका था, बाहर मौत बट रही थी, ऐसे में बाजार कौन जाए, फिर क्या हुआ, दोस्त दोस्त के काम आया, करीब एक महीने तक दयानंद जहा, रोजान अली मंसारी के घर पहुचते, राशन और बाकी जरूरी चीज़ें लेकर, लोगों ने उन्हें भी धमकाया, ताना दिया, कहां मुस्लिम की मदद करते हो, दंगे के वक्ट जब मजभों की जंग हो रही होती है, तब दूसरे मजभ के किसी इंसा की मदद करने वाला अपने मजभ का आदमी भी दुश्मन बन जाता है, मगर दयानंद जहा पीछे नहीं हटे, पूरी दोस्ती निभाई, इसी पॉस्टिव नोट पर एपिसोड को खत्म करते हुए विदा लेती हूँ, अब आप से कल मुलाकात होगी, अपना और अपनों का खूब ख्याल रखिए, शुक्रिया